हमारे जिना गन्ना अधिकारी मोध्या हमारे साथ में हैं और बहुत ही हमारे खोनार कासकार स्री राम सगल जी गराम हरियावा हमारे बीच में हैं और हम राम शगल के खेट पर हैं रॉंच आप गरम की बहुत अच्छी भंधाई की है तो इस वर्णाय की क्या आई हैं और आपने यह राभ jeśli यह हम इलाब ऑन्य करताल्ण और इसकी बढ़वार अच्छी होती है और इसमें गास पातकिर्शी क्रिया की आने जाने में हवा का हवा और रोसनी अच्छी लगती है जिससे गण्य का बढ़वार भी अच्छा होता है तो हमारे ग्यंदा जब गिर जाता है तो इसले जड़े निकल जाती है और उसमें आखे निकां उकरित हो जाती है जिससे हमारा लेवर का खर्चा बढ़ जाता है, उसमें हमारी उपज कम हो जाती है, बधे हुए गण्ये में हमारा उपज हमोमन 20-30 परशेंट टक बढ़ जाता है. गण्ना बन्धाई जो आप करते हैं, जो कितनी तरह की गण्ना बन्धाई इसमें कीई हैं? अब मैंने जो गन्ना बधाई किया है उसमें पहली बधाई तो हम घुटनों के बराबर में करते हैं मूर से मूर करते हैं अब दूसरी बधाई जो हम करते हैं गन्ना बढ़वार ज्यादा हो जाता है तो तो दो मूर को कैची कर देते हैं कर देते हैं जब उसके वाज़ है किसी तरीक मिलेट तो हम पंगति का लेते हैं तो OH लूम्ए नूमा बाधाई तैस्सी बदाई हम ये लगवाग लुचाई हो जाती है उजब करते हैं और जब जरूवत पड़ती है इस लिए ड्रया हम इनिakin कि कितना खर्च आता है दमारे जान भाज़ ऑद्रजु आता है एक बार में आता है जाने बार करते हैं तो 55 बार करते हैं यह पार जाने कौना है इसके बाद आपको बताया कि हमारे 30% तक 30 % अपज बढ़ॉड सकती है तो यह AJ हुआ अब Legends नने की बन्धाय के बारे में जानकारी दी जिससे हमें यह जानकारी मिली कि गन्नी की बन्धाय करने से आय की दुगनी भोती है और गन्नीी की उपज भी भखती है ॗृ त